क्या सच में देश का संविधान खतरे में है? टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है और टॉपिक आपकी नॉलेज को भी बहुत बढ़ाएगा। क्या पता करने का कोई तरीका है? कैसे पता किया जाए कि देश का संविधान सच में खतरे में है या नहीं? एक तरीका है। क्या? वर्तमान जो सरकार है, इस सरकार के द्वारा पिछले लगभग 10 वर्षों में संविधान में जितने भी संशोधन किए गए हैं, जो निन्यानवे से शुरू हुए थे, 99, फिर 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, टोटल संविधान में 106 संशोधन हो चुके। एक तो ये वाले संशोधन पकड़ लें, और इसके अलावा संविधान में इससे पहले की सरकारों के द्वारा जो भी संशोधन किए गए थे उसमें से जो कुछ महत्वपूर्ण संवैधानिक संशोधन है उनको उठा लें। उनको उठाने के बाद दोनों की तुलना करा दें, कंपैरिजन करा दें, तो शायद स्थिति क्लियर हो सकती है कि क्या वास्तव में देश का संविधान खतरे में है या नहीं है। और सबसे रोचक बात यह कि पहले के संवैधानिक संशोधनों में जो महत्वपूर्ण संविधान संशोधन किए गए थे, पहला, 25वां, 26वां और सबसे इंपॉर्टेंट 42वां, जिसको कहा गया मिनी constitution, लघु संविधान, उसके द्वारा इतने संशोधन कर दिए गए थे कि पूरा संविधान ही बिल्कुल नया हो गया था नहा धोकर। अगर वो samvidhan sanshodhan पहला, 26वां, 25वां, 42वां आज के समय में अगर किए जाते तो ये हो हल्ला इतना ही होता या बहुत खतरनाक हो हल्ला होता। नमस्कार, मैं raman bhardwaj, आप देख रहे हैं bhardwaj classes. टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है और टॉपिक को मैं शुरू करता हूं हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री, हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा कही हुई एक बात से। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 1956 में जब सातवां संवैधानिक संशोधन किया गया था तो यह कहा था जयपुर के शासक सवाई मानसिंह सेकंड को कि संविधान कभी भी पाषाण नहीं हो सकता, पत्थर नहीं हो सकता। इसको अगर समझें तो इसका अर्थ यह है कि यह नहीं कि संविधान आपने बनाकर पटक दिया बस बन गया, समय के साथ उसमें सकारात्मक संशोधन करने पड़ते हैं, समय के अनुसार उसमें बदलाव करने पड़ते हैं। इसलिए संविधान कभी भी पाषाण नहीं हो सकता, पत्थर नहीं हो सकता, समय की आवश्यकता के हिसाब से उसमें बदलाव करना जरूरी है। यह बात मुझे व्यक्तिगत तौर पर बहुत अच्छी लगती है। सवाई मानसिंह सेकंड ने भी इस बात को बहुत अच्छे से समझा होगा और इस बात को एक्सेप्ट किया होगा। किस संदर्भ में यह बात कही थी, थोड़ा सा डिटेल से बात करता हूं। 15 अगस्त 1947 को देश आजाद हो गया, बाद में संविधान का निर्माण हुआ। जुलाई अगस्त 1946 में संविधान सभा के लिए चुनाव हुए, संविधान सभा का गठन हुआ, संविधान बनकर तैयार हुआ। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान के कुछ भाग लागू कर दिए गए थे। हालांकि संविधान पूर्ण रूप से तैयार था, पूर्ण रूप से संविधान लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को। जब तैयार था तो इतना लेट लागू क्यों किया गया, थोड़ी देर बाद में बात करूंगा।
पहले इनकी कही हुई बात पर मैं आ जाता हूं। अब जब संविधान लागू हो गया, राज्य आपस में लड़ने लगे। कई राज्य की साहब हमको अलग करो, भाषा के आधार पर नए राज्य का गठन करो। कोई राज्य किसी से टूटना चाहता था, कोई किसी से जुड़ना चाहता था। राजस्थान में भी दिक्कत थी, यहाँ का जो क्षेत्र था आबू वाला, ये बंबई प्रांत में मिला लिया गया था। राजस्थान की जनता ने आंदोलन शुरू कर दिए थे कि हमारा आबू हमको वापस दो। जगह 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 सिरदर्दी थी। इन राज्यों के विवादों को निपटाने के लिए एक आयोग बनाया गया, राज्य पुनर्गठन आयोग। मतलब राज्यों के पुनर्गठन से रिलेटेड जो आयोग था वो राज्य पुनर्गठन आयोग। डॉक्टर फजल अली की अध्यक्षता में की। फजल अली साहब आप इसके अध्यक्ष बन जाओ, और कुंजरू और पन्नीकर इसके सदस्य थे। तो तीन सदस्यीय आयोग हो गया। उन्नीस सौ तिरपन में बनाया। 1955 में इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी कि साहब ये लो। उस आयोग की रिपोर्ट के आधार पर 1956 में संविधान में संशोधन किया गया, सातवां संवैधानिक संशोधन। और इस सातवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जो ए, बी, सी और डी कैटेगरी के राज्य थे, इन अलग-अलग कैटेगरी को खत्म करके एक ही कैटेगरी बना दी गई। दरअसल जब अंग्रेजों का यहां अधिकार हुआ करता था, शासन हुआ करता था, तो जो राज्य सीधे उनके अंडर में हुआ करते थे, जैसे बंबई, मद्रास, बंगाल, सीधे उनके अंडर में थे। इन राज्यों को कहा गया ए कैटेगरी का राज्य। हमारी आजादी के बाद, संविधान लागू होने के बाद, जो राज्य रियासतों को जोड़कर बनाए गए थे उनको कहा गया बी कैटेगरी के राज्य, जैसे राजस्थान। राजस्थान में 19 रियासतें और 3 ठिकाने हुआ करते थे और यह बी कैटेगरी का राज्य था। सी कैटेगरी के राज्य जो चीफ कमिश्नर क्षेत्र हुआ करते थे, जैसे अजमेर, बलूचिस्तान जो अभी पाकिस्तान में आता है बलूचिस्तान, कुर्ग और दिल्ली, ये सी कैटेगरी के होते थे। और डी कैटेगरी वाला आपका अंडमान। तो अब सातवें संविधान संशोधन के द्वारा बोले कोई ए, बी, सी और डी नहीं, बोले फिर सब राज्य बराबर। तो संविधान के जो ये चार भाग थे, छह, सात, आठ और नौ, छठा भाग, सातवां भाग, आठवां भाग, नौवां भाग, छठे भाग में इनको डाल दिया गया राज्यों को, सातवां भाग खाली, आठवां भाग उसमें यूनियन टेरिटरीज को डाल दिया, जो वर्तमान में यूनियन टेरिटरी है, आठ यूनियन टेरिटरी, उनको आठवें भाग में डाल दिया और नौवां भाग खाली छोड़ दिया। हालांकि बाद में फिर नौवें भाग को भरा गया था, बहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा भाग नौ जोड़ा गया, पंचायती राज संस्थाएं जानते हैं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा जो शहरी निकाय हैं उनको जोड़ा गया, भाग नौ ए। और सतानवेवां संविधान संशोधन 2011 में किया गया था, उसके उसके द्वारा भाग नौ बी जोड़ा गया। यह विषय नहीं है, वापस हम पॉइंट पर आते हैं। तो ये सातवां संवैधानिक संशोधन किया गया, सारे राज्यों की कैटेगरी खत्म करके एक कैटेगरी का इनको बना दिया गया कि अब सब बराबर। अब जब सब बराबर तो जो बी कैटेगरी के राज्य थे जैसे राजस्थान, यहां पर राज्यपाल की पोस्ट नहीं थी। आज तो हम देखते हैं कि देश में कुछ राज्यों में आपके राज्यपाल राज्यपाल हैं ज्यादातर, इसके अलावा उपराज्यपाल होता है, इसके अलावा प्रशासक होता है, जैसे दिल्ली और लक्षद्वीप में प्रशासक कहलाता है, राज्यपाल नहीं कहलाता। और कुछ जगह है आयुक्त, कमिश्नर, चंडीगढ़ में एक ही जगह आयुक्त। तो राजस्थान में राज प्रमुख की पोस्ट हुआ करती थी। और जब इन रियासतों का एकीकरण किया गया था तो राजा अपनी रियासत दे रहा है। आज आप जरा ये विचार करके देखो, आपका कोई छोटा मोटा प्लॉट है 150 गज का, और सरकार आपसे कहे कि ये प्लॉट मेरे को दे दो, आप कहोगे नहीं, राजा को तो पूरी की पूरी रियासत देनी थी। तो राजा जब रियासत देगा तो फिर खुद भी तो कुछ लेगा, भैया पूरा राज्य जा रहा है उसका तो। तो राजाओं ने कहा फिर हमको क्या मिलेगा? तो मेवाड़ के जो शासक थे <clears throat> महाराणा भूपाल सिंह, उनको यह कहा कि आप महाराज प्रमुख रहेंगे इस राजस्थान के। उन्होंने डिमांड ये रखी थी कि मैं वंशानुगत इस पोस्ट को चाहता हूं, मतलब वंशानुगत मिले। वंशानुगत का मतलब ये कि मैं जब तक जीवित हूं मैं महाराज प्रमुख रहूंगा, फिर मेरे पुत्र, उनके पुत्र, उनके पुत्र, पुत्रों के पुत्र महाराज प्रमुख पर रहेंगे। पर यह मांग नहीं मानी गई थी और यह कहा गया था कि आप आजीवन महाराज प्रमुख की पोस्ट पर रहेंगे। जयपुर रियासत, जयपुर रियासत के शासक सवाई मानसिंह सेकंड, इन्होंने भी यह कहा था कि मुझे वंशानुगत ये पोस्ट चाहिए, मांग नहीं मानी गई और यह कहा गया आजीवन ये पोस्ट आपको मिल जाएगी, आप जब तक जीवित हैं राजस्थान के राज्य प्रमुख रहेंगे। अब लेकिन वो जीवित तो थे, लेकिन सातवां samvidhan sanshodhan कर दिया गया और राज प्रमुख की पोस्ट को समाप्त करके और अब राज्यपाल की पोस्ट क्रिएट कर दी गई। तो सवाई मानसिंह सेकंड ने कहा कि आपने तो कहा था कि मैं आजीवन रहूंगा, हालांकि मैंने तो वंशानुगत मांगा था, आपने वंशानुगत नहीं दिया, ये कहा था कि आजीवन आप रहेंगे, अब जीवन तो है लेकिन पोस्ट नहीं है। तब इन्होंने ये कहा था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कि संविधान कभी भी पाषाण नहीं हो सकता, पत्थर नहीं हो सकता, समय के साथ संविधान में बदलाव किए जाने जरूरी हैं। आई इतनी बात। अब हमको बात करनी है इन संविधान के संशोधनों की और तुलना करनी है, तो विषय को ज्यादा रबर बनाने की बजाय सीधे पॉइंट पे आता हूं। सबसे पहले यह कि संविधान में संशोधन का मतलब संविधान में आपको कुछ भी जोड़ना है, हटाना है, एक कोमा भी लगाना है, उसमें संशोधन की आवश्यकता होती है। वो करने के लिए आपने अगर ऐसा किया तो इसका मतलब आपने संशोधन किया। संशोधन तीन प्रकार से है। हालांकि हमारे संविधान का भाग 20 का अनुच्छेद 368 वो ये कहता है कि संविधान संशोधन दो प्रकार से ही हो सकता है। ये इमेजेस तो मैंने वैसे बहुत सारी ले रखी हैं, लेकिन ये सारा मैं डिटेल से अगर बात करता हुआ चलूंगा तो मेरे हिसाब से पॉइंट बहुत लंबा खिंच जाएगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा।
अभी भी हालांकि वीडियो थोड़ा लंबा तो होगा, तो अगर आप कोई काम पेंडिंग छोड़कर आए हो तो सबसे पहले उस काम को निपटा लो, फिर आराम से इत्मीनान से बैठकर सुनो। टॉपिक बहुत अच्छा है। तो संविधान में संशोधन का मतलब कुछ भी आपको चेंज करना हो संशोधन। संशोधन का एक तरीका यह है कि सामान्य बहुमत से कर लो आप। सामान्य बहुमत का मतलब कि मान लो सौ जने बैठे हुए हैं, आपको कोई डिसीजन लेना है तो मेजोरिटी कितने पे होती है? इक्यावन पे, इक्यावन पे, तो ये तो साधारण बहुमत। <coughs> साधारण बहुमत हमारे संविधान में जो संशोधन वाला भाग है उसमें लिखा हुआ नहीं है। संविधान में संशोधन की जो प्रक्रिया है वो भाग 20 में है। भाग 20 का जो अनुच्छेद आता है तीन सौ अड़सठ, तीन सौ अड़सठ ये कहता है कि संविधान में आप दो प्रकार से संशोधन कर सकते हो, एक तो विशेष बहुमत और एक होगा विशेष बहुमत प्लस कम से कम आधे जो राज्य हैं उन आधे राज्यों की सहमति। आधे राज्यों की सहमति का मतलब वहां पे जो विधानमंडल है, विधानमंडल का मतलब विधानसभा, और अगर कहीं पर विधान परिषद है तो वहां विधान परिषद भी। आई मेरी बात समझ में? तीन सौ अड़सठ वाली प्रक्रिया का मतलब ये, विशेष बहुमत का मतलब ये है कि जितने भी सदस्य बैठे हुए हैं इसमें कम से कम दो तिहाई का समर्थन जरूरी है। अब इसमें भी एक कंडीशन है कि कम से कम दो तिहाई का मतलब ये नहीं कि जो उपस्थित हैं उनका ही दो तिहाई ले लो, टोटल जो संख्या है उस संख्या की मेजोरिटी तो होनी चाहिए, और मेजोरिटी होने के बाद जो सदस्य हैं उनका कम से कम दो तिहाई और प्लस गणपूर्ति भी जरूरी है। मेरे विषय में इस वाली बात को मैं किसी और वीडियो में ले लूंगा, वरना थोड़ा सा ये खिंच जाएगा, है ना, बाद में कहीं कभी और समझा दूंगा इस विषय को। तो इस संविधान में ऐसे संशोधन होते हैं। हालांकि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान सभा में यह कहा था 17 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, क्या कहा था कि संविधान में तीन प्रकार से संशोधन हो सकते हैं। हालांकि हमारा संविधान का भाग 20 जो है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, वो दो प्रकार से संशोधनों की बात करता है। <clears throat> इन्होंने वैसे बहुत सारी बातें कही थी, बहुत अच्छी अच्छी बातें कही थी। हमारे संविधान की जो ड्राफ्टिंग है उसका प्रारूप प्रारूप समिति के द्वारा बनाया गया। उस प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, सात उसमें मेंबर थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, अल्लादी कृष्णा स्वामी, माधव राव, के एम मुंशी, मोहम्मद सादुल्ला, एन गोपाल स्वामी, डीपी खेतान और फिर टी टी कृष्णमाचारी, वो डेथ होने पे चेंज हो गए थे। तो ये ड्राफ्ट कमेटी बनाई गई थी। ड्राफ्ट कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सौंपी। उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ये ड्राफ्ट कमेटी बनी थी। 21 फरवरी 1948 को इन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंपी। इन्होंने संविधान में संशोधन के लिए तीन तरीके बताए थे और एक बहुत अच्छी बात कही थी जो मुझे अच्छी लगती है कि अनुच्छेद 32 को इन्होंने संविधान की आत्मा कहा था कि अगर अनुच्छेद 32 हटा दो तो इसका मतलब संविधान की आत्मा आप निकाल दो। संविधान का भाग तीन जो मौलिक अधिकारों से रिलेटेड है कि आप क्या बोल सकते हो, बोलने की स्वतंत्रता, कहीं घूमने की स्वतंत्रता, समानता का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता। तो आपकी अगर किसी भी अधिकारों का हनन हो तो अनुच्छेद 32 न्यायालय को ये शक्तियां देता है कि वो आपकी संविधानों, आपके अधिकारों का संरक्षण करेगा। तो 32 को इन्होंने कहा था संविधान की आत्मा।
हालांकि अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग भाग कहे, जैसे डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू, भीम सॉरी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने यह कहा कि हमारे संविधान का जो भाग तीन है, मतलब मौलिक अधिकार, वो पूरा भाग ही संविधान की आत्मा है। ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा कि नहीं साहब, जो नीति निर्देशक तत्व है ना भाग चार में, वो संविधान की आत्मा है। ठाकुरदास भार्गव ने कहा कि नहीं, जो प्रस्तावना है ना आपके संविधान की, वो संविधान की आत्मा है। खैर, विषय पर आओ। संविधान बना, संविधान को बनने में टाइम लगा, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का टाइम लगा। दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन संविधान सभा का जो अस्तित्व रहा, तीन साल एक महीने सोलह दिन तक रहा। अब संविधान में देखो, सबसे इंपॉर्टेंट जो Constitutional Amendment था वो था बयालीसवां। बयालीसवें से पहले मैं एक बार आता हूं, पहला Constitutional Amendment फर्स्ट उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ, 1951। संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया। दरअसल हमारे संविधान में मूल रूप से आठ अनुसूचियां थी। पहली जो अनुसूची थी वो बताती है कि भारत के कौन-कौन से हिस्से हैं, मतलब कौन-कौन से राज्य हैं, कौन-कौन से यूनियन टेरिटरीज हैं, कौन सा हिस्सा भारत का है, ये पहली अनुसूची बताती है। दूसरी अनुसूची बताती है कि किस पदाधिकारी को कितना कितना वेतन मिलेगा, कितनी कितनी तनख्वाह मिलेगी, पेंशन मिलेगी। जैसे भारत के राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को, या इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की क्या तनख्वाह रहेगी, क्या पेंशन रहेगी, ये सब दूसरे में है। तीसरी अनुसूची ये कहती है कि जो शपथ दिलाई जाती है राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को या बाकी पदाधिकारियों को, वो शपथ का उल्लेख किया गया है। चौथी अनुसूची राज्यसभा में जो राज्यों का प्रतिनिधित्व है। इसी प्रकार से आगे चलते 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 संविधान में मूल रूप से आठ अनुसूचियां थी। अब बारह अनुसूची हैं। नौवीं अनुसूची पहले samvidhan sanshodhan से जोड़ी गई। दसवीं अनुसूची बावनवें samvidhan sanshodhan उन्नीस सौ पिचासी में, ग्यारहवीं अनुसूची बहत्तरवें samvidhan sanshodhan, बारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें samvidhan sanshodhan. ये जो पहला samvidhan sanshodhan किया गया, नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया और यह कहा गया, मतलब यह जोड़ा गया कि इस नौवीं अनुसूची में हम जो भी टॉपिक को डाल देंगे उस टॉपिक को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। कि मान लो आपसे रिलेटेड है, भूमि सुधारों से रिलेटेड आया कि किसी के पास मान लो जमीन ज्यादा है और किसी के पास कम है, तो कानून बना दिया कि सबके पास बराबर रहेगी। अब जिसके पास में कम है उसको ज्यादा मिल जाएगी, जिसके पास ज्यादा है उससे चली जाएगी, मान लो। तो अब आप जाओगे कोर्ट में कि साहब ये तो मेरे मौलिक अधिकारों का हनन हो गया, क्योंकि उस समय तो संपत्ति का अधिकार था, बाद में फिर संपत्ति का अधिकार ले लिया गया था चौवालीसवें samvidhan sanshodhan के द्वारा। आपका उन्नीस एफ को खत्म कर दिया गया था, इकतीस को खत्म कर दिया गया था और तीन सौ के में डाल दिया गया था भाग बारह में।
आप गए कोर्ट के पास में कि साहब ये देखो मेरे तो ये इन अधिकारों का हनन हो गया, और मान लो वो वाला टॉपिक डाल दिया इन्होंने नौवीं अनुसूची में, तो कोर्ट ये कहेगा नहीं साहब हम इस पर कुछ भी नहीं कर सकते। बोले क्यों? बोले संविधान में लिखा हुआ है कि नौवीं अनुसूची में जिस भी विषय को डाल दिया जाएगा उसको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। अब आप ये सोचो, यही संशोधन अगर आज होता तो हो अल्लाह होता या नहीं होता? कमेंट सेक्शन में आप लिखना है ना। इसके अलावा और भी इसमें संशोधन किया गया। मौलिक अधिकारों में हमारा एक मौलिक अधिकार आता है उन्नीस एक ए, जो बोलने की स्वतंत्रता की बात करता है। संविधान का भाग तीन है, भाग तीन मौलिक अधिकार हमको देता है। अनुच्छेद 12 से लेकर अनुच्छेद 35 तक देता है। अनुच्छेद 12 में राज्य की परिभाषा है। अनुच्छेद 13 में बताया हुआ है कि साहब अनुच्छेद तेरह एक की 26 जनवरी 1950 से पहले का अगर कोई कानून है तो उसको शून्य घोषित किया जा सकता है। किस आधार पर वो मैं बाद में बात करूंगा। अनुच्छेद तेरह दो की 26 जनवरी 1950 के बाद का कोई कानून है तो उसको शून्य घोषित किया जा सकता है। अनुच्छेद तेरह तीन की विधि किसको कहते हैं, कानून किसको कहते हैं, और अनुच्छेद तेरह चार जो बाद में जोड़ा गया था चौबीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर में। खैर विषय पर आओ। मौलिक अधिकार हमारे क्या क्या हैं, अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक दिए हुए हैं। इसमें एक अनुच्छेद आता है अनुच्छेद 19। अनुच्छेद 19 के कई पार्ट हैं, उन्नीस एक ए, एक बी, एक सी, एक डी, एक ई, एक एफ, एक जी, फिर उन्नीस दो, उन्नीस तीन, उन्नीस चार, उन्नीस पांच, उन्नीस छह। उन्नीस एक ए ये कहता है कि आपको बोलने की स्वतंत्रता है। अब आप ये पढ़ के जाओ रोड पे, बोलने की स्वतंत्रता है, बोलने की, मैं तो कुछ भी बोलूंगा जिससे दंगा भड़क जाए, नहीं, दंगा भड़काओगे वो वाली स्वतंत्रता नहीं है। ये जो संशोधन किया गया था पहला संविधान संशोधन, इसमें आपके बोलने की स्वतंत्रता पर कुछ प्रतिबंध और लगाए गए थे जिसको उन्नीस दो में जोड़ा गया था। आपके जो बोलने की स्वतंत्रता है उस पर कुछ प्रतिबंध लगाए थे। क्या? कि अगर आप बोल रहे हो और उसके कारण लोक व्यवस्था खराब हो रही है तो लोक व्यवस्था के आधार पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। वहीं तक बोलने की स्वतंत्रता है जब आपके बोलने से लोक व्यवस्था खराब नहीं हो। दूसरा कि आपके बोलने से हमारे जो पड़ोसी राज्य हैं, मित्र राज्य हैं, उनके साथ में हमारे रिलेशन खराब नहीं होने चाहिए। और इसके अलावा अराजकता नहीं फैलनी चाहिए आपके बोलने से। इसके अलावा कुछ प्रतिबंध पहले से भी थे कि न्यायालय की अवमानना ना हो, किसी व्यक्ति की मानहानि ना हो। हालांकि हमारे संविधान सभा के एक सदस्य थे के टी शाह, उन्होंने कहा था कि संविधान सभा ने एक हाथ से तो स्वतंत्रताएं दे दी और चार पांच जो बाएं हाथ से, बाएं हाथ थे उनसे स्वतंत्रताएं ले ली, वापस ले ली। तो स्वतंत्रता दे रखी है और खूब सारी स्वतंत्रता वापस भी ले रखी है। तो अब आप इन दो पॉइंट पे गौर करो। पहला जो संविधान संशोधन किया, एक तो नौवीं अनुसूची को जोड़ा कि ये वाला विषय अगर नौवीं अनुसूची में डाल दिया, नौवीं अनुसूची का मतलब ये कोई डब्बा हो गया, इस डब्बे में अगर कुछ भी पटक दिया तो अब न्यायालय उसमें समीक्षा नहीं कर सकता था। हालांकि अब तो कर सकता है, क्योंकि 24 अप्रैल 1973 को केशवानंद भारती वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि अगर मूल ढांचे के खिलाफ कोई भी संशोधन किया जाए, कोई भी कानून होगा तो उसकी हम समीक्षा कर सकते हैं।
ये मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन उस समय तक तो ये व्यवस्था नहीं थी। फिर आपके बोलने की आजादी पर भी कुछ प्रतिबंध लगाए गए। आज अगर लगाए जाते तो कितना हो हल्ला होता, विचार करना, लिखना आप कमेंट सेक्शन में। इसके अलावा क्या है, सेवंथ, सेवंथ constitudional amendment मैंने बताई दिया आपको शुरुआत में, वीडियो के स्टार्टिंग में। पच्चीसवां संवैधानिक संशोधन और छब्बीसवां संवैधानिक संशोधन। देखो पच्चीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जो ये आज बैंकों में आप पैसा जमा करा के आते हो ना, ये इंदिरा गांधी की देन है, ये बहुत अच्छा संशोधन। पच्चीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया और उस समय चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, हालांकि नाइनटीन सिक्सटी नाइन में ही कर दिया था, लेकिन कवासजी रुस्तम चले गए सर्वोच्च न्यायालय। एक केस चला भारत सरकार और कवासजी रुस्तम के बीच में, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि नहीं, ये राष्ट्रीयकरण होता है रद्द। तो इंदिरा गांधी की जो सरकार थी उन्होंने संविधान में कर दिया संशोधन पच्चीसवां, और कहा इस संशोधन के द्वारा कि ये राष्ट्रीयकरण किया जाता है। तो आज बैंकों में आम आदमी भी अपना खाता खुलवाता है तो उसका क्रेडिट जाता है इस वाले को, पच्चीसवें को। छब्बीसवें के द्वारा अब ध्यान दो, शुरू में जब राजा महाराजाओं को मिलाया गया था तो उनकी तो बहुत सारी रियासत जा रही थी, पैसा भी जा रहा था, अभी वहां से आमदनी होती थी, उनका राज्य था, वहां से रेवेन्यू आता था। अब वो राज्य चला गया भारत के अंडर, तो अब वहां से जो रेवेन्यू आता था उसकी भरपाई कैसे हो, तो उनको यह कहा गया राजा महाराजाओं को कि आपको प्रीवी पर्स दे दिया जाएगा, मतलब जेब खर्ची आपको दे दी जाएगी। बाद में इंदिरा गांधी के समय नाइनटीन सिक्सटी नाइन में उस प्रीवी पर्स को कर दिया गया समाप्त। तो माधवराव सिंधिया जो है वो चले गए सुप्रीम कोर्ट भारत सरकार के खिलाफ। सुप्रीम कोर्ट ने उस निर्णय पर रोक लगा दी कि नहीं, भारत सरकार ने कहा था इनको प्रीवी पर्स देने के लिए, आप बंद नहीं कर सकते। तो इंदिरा गांधी ने छब्बीसवां संवैधानिक संशोधन किया और उस प्रीवी पर्स को भी समाप्त कर दिया। अब राजा महाराजाओं की इस प्रीवी पर्स को समाप्त करना अच्छा था या गलत था, ये कमेंट सेक्शन में आप लिखा करो। देखो एक चीज है, वीडियो बहुत लोग देखते हैं और देखने के बाद उसको सब्सक्राइब नहीं करते। मैं कभी सब्सक्राइब के लिए नहीं कहता, ना कभी लाइक करने के लिए कहता। मेरे को किसी ने कहा कि सर व्यूअर्स को आपको बोलना पड़ेगा, आप जब उनसे कहेंगे कि भैया देखने आते हो तो सब्सक्राइब भी कर दो, अच्छा लगे तो लाइक भी कर दो और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी दिया करो। तो प्लीज अगर आप कर सको तो कर लिया करो, सब्सक्राइब तो करो। जब आप देखते हो आपको लगे कि हाँ आपकी नॉलेज गेन हो रही है, कुछ आपको सीखने को मिल रहा है, तो सब्सक्राइब करने में क्या दिक्कत है, बाकी आपकी व्यक्तिगत इच्छा है। तो अब आगे आओ, अब आते हैं बयालीसवें संवैधानिक संशोधन पर। ये वाला जो संवैधानिक संशोधन था अब तक का सबसे बड़ा संशोधन था। दो नए भाग जोड़े गए थे, चार के और चौदह के, नौ नौ अनुच्छेद जोड़े गए थे और इसके अलावा बावन अनुच्छेदों में संशोधन किया गया था। मतलब इतना बड़ा, इतना व्यापक स्तर पर प्रधानमंत्री थी उस समय इंदिरा गांधी। तीन जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को यह संवैधानिक संशोधन लागू हो गया था। इसको कहा जाता है बयालीसवां संविधान संशोधन नाइनटीन सेवेंटी सिक्स लागू हुआ था तीन जनवरी उन्नीस सौ छिहत्तर को और इसके द्वारा हमारे मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे, इसलिए आप देखते हैं कि तीन जनवरी को मौलिक कर्तव्य दिवस भी मनाया जाता है।
जब मैं ये संशोधन आपको बताऊं एक एक करके, आप वर्तमान स्थिति से जोड़कर विचार करना, आज होता तो क्या होता, आज ये वाला होता तो क्या होता। देखो, इस संशोधन के द्वारा सबसे पहले तो तीन शब्दों को जोड़ा गया हमारी प्रस्तावना में, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, राष्ट्र की अखंडता। प्रस्तावना का मतलब होता है इंट्रोडक्शन। जब संविधान सभा चल रही थी तो उसमें 13 दिसंबर को हमारे जो संविधान सभा में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा एक प्रस्ताव रखा गया था, जिसको प्रस्तावना कहा गया था, उसी को बाद में उद्देशिका कहा गया। आप पढ़ते होंगे ना संविधान में, हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने एवं इसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय दिलाने, विश्वास, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता दिलाने। कुछ एक आध उन्नीस बीस हो जाए तो माफ कर देना भैया, ना, क्योंकि देख के नहीं बोल रहा हूं, सिर्फ कैमरा है मेरे सामने, आंख दुख जाती है कैमरे में लगातार देखने। तो न्याय हो गया, स्वतंत्रता हो गई, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता दिलाने के लिए, और उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। ये पढ़ते होंगे ना आप इस उद्देशिका को। तो इसमें जो शब्द जोड़े गए ना, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता, अखंड रहेगा। पंथ निरपेक्ष, किसी पंथ के साथ हम पक्षपात नहीं करेंगे, न्यूट्रल रहेंगे। समाजवादी यानी जो संसाधन है उन संसाधनों पर सरकार का नियंत्रण रहेगा। हालांकि आज हम पूंजीवाद की तरफ बढ़ रहे हैं। खैर, एक तो यह संशोधन किया गया। मैं एक अलग पेज में ये लेके बताता हूं। एक तो समाजवादी, एक पंथ निरपेक्ष और एक राष्ट्र की अखंडता। इसके अलावा इसके अलावा यह कहा गया कि अब आज से जो संसद है, लोकसभा, हालांकि संसद में लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों आते हैं। और राज्य विधानमंडल की अगर हम बात करें तो वहां विधानसभा भी आती है, विधान परिषद अगर है तो वो भी आता है और राज्यपाल आता है। तो एक आ गया कि आज से लोकसभा का कार्यकाल अब पांच साल नहीं होगा तो छह साल, और राज्यों की जो विधानसभा है उनका कार्यकाल भी होगा कितना, छह साल। अब आप विचार करो, आज ऐसा कोई संविधान में संशोधन हो जाए और यह कहा जाए कि अब आज से जो कार्यकाल है लोकसभा का वो पांच साल नहीं, कितना है, छह साल है। तो एक तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता, ये जोड़े गए। कार्यकाल पांच साल से बढ़ाकर कार्यकाल कितना कर दिया, छह साल कर दिया। इसके अलावा जो सीटों की संख्या है वो निश्चित कर दी गई 2001 तक के लिए। यह क्या मामला है सर 2001 तक के लिए? होता क्या था, जिस राज्य की जनसंख्या ज्यादा होती थी वहां पर सीटों की संख्या ज्यादा, क्योंकि हमारे संविधान का एक अनुच्छेद है बयासी, 82, वो परिसीमन से रिलेटेड बात करता है कि प्रत्येक जनगणना के बाद में संसद के द्वारा एक परि, सॉरी, एक परिसीमन आयोग का गठन किया जाएगा। वो परिसीमन आयोग तय करेगा कि अब कितनी तो सीट होंगी, मतलब लोकसभा में, राज्यसभा में, विधानसभा में अब कितनी तो सीट होंगी। इसके अलावा कौन-कौन से निर्वाचन क्षेत्र होंगे। जैसे मान लो अगर राजस्थान में कोई आता है जोधपुर से, तो वो जोधपुर निर्वाचन क्षेत्र से आता है। राजस्थान में सीटें कितनी हैं, टोटल 25 हैं। तो हर जनगणना के बाद अगर ये हो, जैसा अनुच्छेद बयासी ये कहता है, और किस आधार पर, अब जिसकी जितनी ज्यादा जनसंख्या उसकी सीटें ज्यादा, तो राज्य ताबड़तोड़ लग गए जनसंख्या बढ़ाने में, क्योंकि जनसंख्या ज्यादा होगी तो सीट भी ज्यादा होगी। तो सरकार ने क्या किया कि अब बयालीसवां samvidhan sanshodhan करके 2001 तक के लिए, वर्ष 2001 तक के लिए सीटों की संख्या को निश्चित कर दिया कि नहीं, अब सीटों में कोई बदलाव नहीं होगा, जो जितनी सीट है वो उतनी सीट रहेंगी और इसका आधार रहेगा 1971 की जनगणना। हालांकि ये परिसीमन आयोग बनाए गए थे, पहला उन्नीस सौ बावन, तिरपन में बना था, फिर आपका सॉरी उन्नीस सौ बावन में बना था, फिर दूसरा उन्नीस सौ तिरसठ में, फिर उन्नीस सौ तिहत्तर में, फिर 2002 में बना था ये परिसीमन आयोग। तो अनुच्छेद बयासी में इससे रिलेटेड और भी अनुच्छेद हैं, अनुच्छेद 327, 328, 329, अनुच्छेद 170, 170 जो विधानसभा से रिलेटेड है, उधर हम नहीं जाएंगे। तो एक तो क्या किया, समाजवादी पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता किसमें, उद्देशिका में जोड़ दिया गया। इसके अलावा कि अब इनका जो कार्यकाल है लोकसभा और विधानसभाओं का वो 5 साल नहीं होगा, कितना होगा, 6 साल होगा। इसके अलावा बोले ताबड़तोड़ जनसंख्या बढ़ा रहे हो, हर जनगणना के बाद परिसीमन करना पड़ रहा है, सीटों की संख्या बढ़ानी पड़ती है। बोले अब 2001 तक के लिए, वर्ष 2001 तक के लिए जो जितनी सीट है जिस राज्य की उतनी ही रहेंगी लोकसभा में, और उसका आधार रहेगा 1971 की जनगणना। इसके अलावा, इसके अलावा संसद जब लगती है ना, तो संसद की कार्यवाही शुरू होने के लिए गणपूर्ति जरूरी होती है। गणपूर्ति का मतलब एग्जाम्पल के तौर पर मान लो आपने कोई मीटिंग बुलाई, 100 मेंबर हैं आपके ग्रुप में, आपने कहा कि आओ बैठकर डिसीजन करते हैं। अब 100 में से बहुत सारे लोग नहीं आए, लेकिन आपने कहा डिसीजन तब होगा जब कम से कम 10% लोग तो आए। 100 का 10% कितना, 10 लोग। इसका मतलब उस सभा की कार्यवाही शुरू ही तब होगी जब कम से कम 10% लोग तो आए। तो इसीलिए गणपूर्ति यहां पर रखी गई है हमारी लोकसभा के लिए, राज्यसभा के लिए, कि कम से कम जो टोटल मेंबर हैं उन टोटल मेंबर का अगर 10% प्रेजेंट हैं तो ही उस सदन की कार्यवाही शुरू हो गई। इसमें भी कर दिया बदलाव कि अब जो गणपूर्ति होगी इसका डिसीजन भी संसद करेगी।
इसके अलावा मौलिक अधिकार, सॉरी मौलिक कर्तव्य आपके जोड़ दिए गए अनुच्छेद चार के। जैसे आप पढ़ते हो ना, अनुच्छेद चार के में जाते हैं, अभी तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा ग्यारहवां जोड़ा गया था कि माता पिता अपने चौदह वर्ष तक के बालकों, छह से चौदह वर्ष तक के बालकों को शिक्षा दिलाने के लिए भेजेंगे प्राथमिक शिक्षा के लिए। उस समय चार कै को जोड़ा गया कि भैया ये अच्छा था, आपके कर्तव्य तो होने चाहिए, और वैसे तो मेरा मानना यह है कि इन कर्तव्यों को बाध्यकारी कर देना चाहिए। जैसे एक कमेटी का गठन किया गया था कि कर्तव्यों को आप बाध्यकारी करो कि संविधान की पालना करेंगे, उसके जो आदर्श हैं, संस्थाएँ हैं, उनका सम्मान करेंगे। इस प्रकार से ये दस है, मैं गिना सकता हूं, सारे आपको गिना सकता हूं, मैं उधर नहीं जाऊंगा। तो क्या क्या संविधान में संशोधन किए गए? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, राष्ट्र की अखंडता, <coughs> सीटों की संख्या, इसके अलावा कार्यकाल, इसके अलावा गणपूर्ति, इसके अलावा यह भी कहा कि जो लाभ का पद है ना, वो लाभ का पद भी संसद तय करेगी। अब आप ये सोचो जरा, आज बहुत जगह ये अड़ंगा होता है कि आपको राष्ट्रपति बनना है, आप लाभ का पद नहीं होना चाहिए, उपराष्ट्रपति बनना है, लाभ का पद नहीं होना चाहिए। इसके अलावा बहुत सारी पोस्ट ऐसी हैं जिसमें आप तभी बन सकते हो जब लाभ का पद आपके पास में नहीं है। हालांकि लाभ का पद क्या है ये कहीं पर क्लियर कट नहीं है एकदम। ये भी अब संशोधन कर दिया गया कि अब संसद तय करेगी कि लाभ का पद क्या है। इसके अलावा व्यक्ति की गरिमा से रिलेटेड, मतलब ये मोटे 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 ये संविधान में संशोधन किए गए थे। एक संशोधन ये किया गया था जो सबसे इंपॉर्टेंट था, सुनना। हमारे संविधान का भाग है बीस, वो ये कहता है, उसका अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, कि संविधान में संशोधन किस प्रकार से हो सकते हैं। इन्होंने क्या किया, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में दो पार्ट जोड़े। अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में एक तो भाग चार, तीन सौ अड़सठ चार, एक जोड़ा तीन सौ अड़सठ पांच, तीन सौ अड़सठ चार जोड़ के यह कहा कि संसद जो भी संशोधन करेगी उसको न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। अब आप सोचो आज अगर ऐसा हो तो कि ऐसा संशोधन हो जाए कि कोई भी संशोधन अगर संसद ने कर दिया तो आप न्यायालय जा ही नहीं सकते, हल्ला मच जाए, खतरनाक। दूसरा ये <laughs> इसमें जोड़ा गया तीन सौ अड़सठ पांच में कि संविधान में संशोधन करने के मामले में जो संसद की जो पावर है वो अनलिमिटेड पावर है। और भैया खतरनाक, मतलब अब कोई राज्य नहीं, कोई यूनियन टेरिटरी नहीं, संसद के जो मन में आए संसद वो कर देगी। कुछ एक और संविधान संशोधन है, ये तो आया। इसके अलावा कुछ एक और संविधान संशोधन है, चौबीसवां संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ इकहत्तर में किया गया था, और उस चौबीसवें संविधान संशोधन के द्वारा यह तय किया गया कि एक तो राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद कोई भी सलाह अगर देगा ना तो पुनर्विचार के लिए नहीं बोलेगा, उसको माननी ही पड़ेगी। दरअसल हमारे संविधान का अनुच्छेद है चौहत्तर। चौहत्तर यह कहता है कि राष्ट्रपति को उसके कार्यों में सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी। भाई हमारे संसदीय प्रणाली को अपनाया गया। संसदीय प्रणाली में वास्तविक जो कार्यपालिका होती है, कार्यपालिका मतलब कार्य करने वाली ताकत जिसके पास है, वो प्रधानमंत्री और उनका मंत्रिपरिषद होता है।
लेकिन संवैधानिक प्रमुख जो है वो राष्ट्रपति है। नाम मात्र की कार्यपालिका वो है। देखने में संविधान पढ़ते हैं तो ये लगता है कि हाँ राष्ट्रपति के पास पावर है, लेकिन संसदीय व्यवस्था में असली ताकत जो होती है वो प्रधानमंत्री के पास होती है। संविधान का अनुच्छेद चौहत्तर ये कहता है कि राष्ट्रपति को काम में सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, चौहत्तर एक। चौहत्तर दो ये कहता है कि जो भी सलाह राष्ट्रपति को दी जाएगी वो वाद योग्य नहीं होगी। मतलब ये नहीं कि साहब ये तो राष्ट्रपति की इनकी सलाह है ही नहीं, ये तो राष्ट्रपति करना ही नहीं चाह रहे थे, ऐसा नहीं होगा। इन्होंने क्या किया चौबीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, एक तो ये कर दिया कि राष्ट्रपति को जो भी सलाह दी जाएगी बाध्यकारी होगी, राष्ट्रपति ये नहीं कहेगा कि इस पर पुनर्विचार करो, हालाँकि बाद में उसको कैंसिल कर दिया गया था। इसके अलावा अनुच्छेद तेरह चार जोड़ा गया संविधान का भाग तीन, भाग तीन में आते हैं मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक। अनुच्छेद बारह यह कहता है कि राज्य किसको कहते हैं, राज्य मतलब सरकार, सरल सी भाषा में। अनुच्छेद तेरह जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी आपको बताया, अनुच्छेद तेरह एक यह कहता है, तेरह एक ये कहता है कि संसद ने कोई भी कानून बना दिया, वो कानून अगर 26 जनवरी 1950 से पहले का अगर कोई कानून उसके आड़े आ रहा है, रुकावट मतलब नकारात्मक तरीके से है, तो न्यायपालिका उस कानून को शून्य घोषित कर सकती है। शून्य का मतलब उस कानून को खत्म कर दिया जाएगा। 26 जनवरी 1950 से पहले का अगर कोई कानून है और वो आज के कानून से असंगत है तो। <coughs> अनुच्छेद तेरह दो ये कहता है कि 26 जनवरी 1950 के बाद का कोई कानून और वो आज के किसी कानून से असंगत है, मेल नहीं खाता है, तो उसको भी न्यायपालिका शून्य घोषित कर देगी। अनुच्छेद तेरह तीन ये कहता है विधि किसको कहा जाएगा, कानून क्या है, तो कोई भी अध्यादेश भले ही राष्ट्रपति जारी करे अनुच्छेद 123 के तहत, राज्यपाल जारी करें 213 के तहत, कोई भी अध्यादेश, कोई भी अधिनियम, कोई भी अधिसूचना, कोई भी अधिपत्र, कोई भी प्रथा, कोई भी रीति रिवाज, प्रथा, कोई भी नियम, विनियम, उपनियम, कुछ भी, ये सब कानून है। संविधान में संशोधन, आप संशोधन आप कर रहे हो तो विधि बना रहे हो तो कानून तो है, विधि तो है। चौबीसवां samvidhan sanshodhan किया गया और संविधान में भाग जोड़ा गया तेरह चार, और तेरह चार जोड़कर यह कहा गया कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत जितने भी संविधान में संशोधन किए जाएँगे वो सब विधि की परिभाषा से बाहर। अब विधि की परिभाषा से बाहर अगर वो विधि है ही नहीं तो न्यायपालिका उसकी समीक्षा कैसे करेगी कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में आपने संशोधन कर दिया, अब आप कोई जाओगे कोर्ट में न्यायपालिका के पास में, बोले साहब ये इसके कारण ये दिक्कत हो रही है, मेरे अधिकारों का हनन हो रहा है, तो वो तो विधि नहीं है, विधि नहीं है तो आप जाओगे कैसे, वो तो वाद योग्य नहीं है। तो ये कर दिया गया। अब आप इन सारी बातों को सोचना एक बार कि ये सारी बातें अगर आज होती तो कितना मजा आता, क्या होता।
खैर, अब पिछले वाले संशोधनों पर तो आपने विचार किया, अब एक एक करके हम ये देखें कि आज जो संशोधन किए गए, जब ये वर्तमान सरकार आई तो इन्होंने शुरू की थी 99 से, 99th constitudional amendment, कि वर्तमान में न्यायालय में जो जजों की नियुक्ति होती है वो एक कॉलेजियम होता है, मतलब एक समिति मान लो आप, वो सिफारिश करता है राष्ट्रपति को, उसके आधार पर होता है। न्यायिक नियुक्ति आयोग बनाया कि अब से इस कॉलेजियम के आधार पर नहीं होगा, एक आयोग बनाया जाएगा। अब मैं बात कर रहा हूं कौन से संशोधनों की, जो ये वर्तमान सरकार है इसके द्वारा जो संविधान में संशोधन किए गए हैं, ये संशोधन बता रहा हूं। न्यायिक नियुक्ति आयोग बनाया गया, 1 जनवरी 2015 को लागू हुआ। 16 अक्टूबर 2015 को न्यायपालिका ने, सर्वोच्च न्यायालय ने इसको असंवैधानिक घोषित कर दिया, बोले खत्म। तो जो निन्यानवेवां samvidhan sanshodhan इन्होंने किया था वो सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया खारिज। सोवा, भारत बांग्लादेश वाला वो विवाद देखा था, भारत और बांग्लादेश के बीच में बॉर्डर को लेकर कुछ जगह ऐसी थी जिनको लेकर दोनों के बीच में विवाद था। सोवा samvidhan sanshodhan लाया गया और इस संशोधन के द्वारा भारत ने 111 हिस्से बांग्लादेश को दिए, बांग्लादेश ने इक्यावन हिस्से हमको दिए। हमारे कुछ राज्य थे असम, <coughs> सॉरी बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, ये राज्य प्रभावित हुए हमारे, और ये जो विवाद है इस विवाद का निपटारा हो गया। इसके लिए सोवा samvidhan sanshodhan किया गया था और इस विवाद को समाप्त कर दिया गया। हालांकि भारत किसी दूसरे हिस्से को जीते तो जीतने के लिए संविधान में संशोधन करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हमारे देश के किसी हिस्से को अगर किसी दूसरे को देंगे तो इसके लिए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की प्रक्रिया के तहत संविधान में संशोधन करना जरूरी है। क्योंकि जब देश आजाद हो गया था तो जो पूर्वी पाकिस्तान था, जो वर्तमान बांग्लादेश जिसको हम कहते हैं, तो उसको एक हिस्सा देना था जिसको बेरूबाड़ी कहा गया, मतलब एक हिस्सा था बेरूबाड़ी, वो उस पूर्वी पाकिस्तान को देना था। अब पूर्वी पाकिस्तान को देना है तो कैसे दें, इसके लिए अब संशोधन करें, क्या करें, कैसे करें। तो हमारे जो उस समय के राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उन्होंने प्रेसिडेंशियल रेफरेंस का यूज किया अनुच्छेद एक सौ तैंतालीस का, कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से सलाह मांग सकते हैं, जिसको प्रेसिडेंशियल रेफरेंस कहा जाता है। तो सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि अगर देश का कोई भी हिस्सा आप दूसरे देश को देना चाहते हैं तो इसके लिए अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की प्रक्रिया के तहत आपको संशोधन करना पड़ेगा। तो नौवां samvidhan sanshodhan किया गया था और उसके द्वारा बेरूबाड़ी को पूर्वी पाकिस्तान को दिया गया था, जो आज बांग्लादेश है। तो इसीलिए ये सौवां samvidhan sanshodhan किया गया और बांग्लादेश को कुछ हिस्से दिए गए, कुछ हिस्से लिए गए, ये विवाद निपटा दिया गया। फिर एक सौ एकवां samvidhan sanshodhan किया इस गवर्नमेंट ने, जीएसटी, जीएसटी आप सभी जानते ही हैं, उसको बताने की जरूरत है ही नहीं, ये जीएसटी वाला। फिर इसके अलावा एक सौ दोवां samvidhan sanshodhan किया। आज आप ये देखते हैं कि भारत में ओबीसी आयोग है और वो संवैधानिक है। दरअसल अनुच्छेद, कुछ अनुच्छेद है, अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस 338 ए, 338 बी, अनुच्छेद 338 जो राष्ट्रीय आयोग का गठन, संवैधानिक आयोग है, ध्यान रखना है सारे, मतलब संविधान में वर्णित है। एक चीज होती है संवैधानिक जो संविधान में वर्णित है, एक होती है सांविधिक जो संविधान में वर्णित नहीं है, वर्णित नहीं है लेकिन विधि बनाकर बनाई गई है। तो 338 जो है ये अनुसूचित जाति आयोग है, 300 ये शुरू से था। अनुच्छेद 338 ए अनुसूचित जनजाति आयोग है जो नवासीवें संविधान संशोधन आपका 1995 में किया गया, सॉरी 89, 2003 में किया गया था, नवासीवां संविधान संशोधन। और ये वाला जो 338 बी जो जोड़ा गया है इसके द्वारा ओबीसी आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया है, जो 102वें संविधान संशोधन के द्वारा किया गया, ये वाला। इसके अलावा अनुच्छेद 100, संवैधानिक संशोधन 103 ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन। दरअसल हमारे संविधान में आरक्षण का दो ही आधार थे, एक तो पिछड़ापन होना चाहिए या तो सामाजिक शैक्षणिक रूप से पिछड़ापन होना चाहिए, सॉरी ये दो ही आधार हैं, या तो सामाजिक रूप से पिछड़ापन हो या शैक्षणिक रूप से पिछड़ापन हो, इसी आधार पर दिए जा सकते थे। हालांकि बीच में अनरिजर्व कास्ट को भी दिया गया था, जो जनरल कास्ट वाले हैं उनको आर्थिक आधार पर भी दिया गया था, लेकिन इंदिरा साहनी वाद था जिसमें डिसीजन आया था 16 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को, जिसको उस इंदिरा साहनी वाद या मंडलवाद कहा जाता है। उसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि ओबीसी को जो रिजर्वेशन दिया गया वो वैलिड है। क्यों? क्योंकि वो सामाजिक आर्थिक पिछड़े सॉरी सामाजिक शैक्षणिक पिछड़ेपन के आधार पर दिया गया और संविधान में यह बात उल्लेखित है। लेकिन यह भी कहा था कि रिजर्वेशन की जो सीमा वो 50% से ऊपर नहीं जानी चाहिए, जारी है। उस समय जो आर्थिक आधार पर रिजर्वेशन दिया गया था उसको सर्वोच्च न्यायालय ने उस वाद में खत्म कर दिया था कि आर्थिक आधार पर रिजर्वेशन नहीं दिया जा सकता। क्यों? क्योंकि संविधान में कहीं पर भी आर्थिक पिछड़ेपन की बात नहीं लिखी गई है। तो पहले संविधान में अनुच्छेद 103 के तहत आर्थिक पिछड़ापन जोड़ा गया और आर्थिक पिछड़ापन ये ये तो नेशनल कमीशन बैकवर्ड क्लास मैंने बता दिया 102 के तहत ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था जिसमें 130वें संविधान संशोधन को वैलिड मान लिया गया। तो 130 103वां जो संविधान संशोधन था उसमें पहले संविधान में आर्थिक पिछड़ापन जोड़ा गया और उसके आधार पर फिर ईडब्ल्यूएस को 10% रिजर्वेशन दे दिया गया। अनुच्छेद 104, अनुच्छेद 104, सॉरी अनुच्छेद नहीं, संवैधानिक संशोधन 104। आपकी आज्ञा हो तो थोड़ा पानी पी लें, गला सूख रहा है भाई। हम्म 104वां संवैधानिक संशोधन, लोकसभा और विधानसभा के चुनाव में जो अनुसूचित जाति और जनजाति को जो रिजर्वेशन दिया हुआ है उस रिजर्वेशन की समय सीमा समाप्त हो रही थी।
26 जनवरी 2020 को उसकी समय सीमा समाप्त हो रही थी। तो 104वां samvidhan sanshodhan किया गया, जिसमें आर्टिकल 330, 331, 332, 333 इनसे रिलेटेड डिसीजन लेना था, जिसमें 331 और 333 को तो नहीं छेड़ा गया। मतलब सरल सी बात मैं आपको समझा दूं कि अनुसूचित जाति और जनजाति का जो इन चुनाव में रिजर्वेशन होता है उसको 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया। तो अब ये 25 जनवरी 2030 तक के लिए कर दिया गया है 104वें samvidhan sanshodhan के द्वारा। और जो आंग्ल भारतीयों को <clears throat> जो रिजर्वेशन था, जो अनुच्छेद 331 और 333 में आता था, उस रिजर्वेशन पर कोई निर्णय नहीं लिया। इसका मतलब अब वो रिजर्वेशन उनको नहीं मिलेगा। जो लोकसभा में राष्ट्रपति के द्वारा दो एंग्लो इंडियन को नियुक्त किया जाता था और राज्य की विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन को नियुक्त किया जाता था आर्टिकल 331 और 333 के द्वारा। 330 तो क्या करता है, लोकसभा में एससी और एसटी के रिजर्वेशन की बात करता है। एससी का रिजर्वेशन चौरासी सीट, एसटी का रिजर्वेशन सैंतालीस सीट। राजस्थान से अगर हम बात करें तो 25 लोकसभा की सीटें हैं, जिसमें चार एससी की, तीन एसटी की। राजस्थान विधानसभा से अगर हम बात करें तो राजस्थान की विधानसभा में चौंतीस एससी की सीट रिजर्व है और 25 एसटी की सीट रिजर्व है। यह अनुच्छेद 330 लोकसभा की बात करता है। अनुच्छेद 332 एससी और एसटी के जो राज्य विधानसभा है, राज्यों की विधानसभा है, उसमें रिजर्वेशन की बात करता हूं। तो रिजर्वेशन खत्म हो रहा था, इसको 10 साल बढ़ाया गया इस सरकार के द्वारा 104वें samvidhan sanshodhan के द्वारा। इसी में दो अनुच्छेद और थे, अनुच्छेद 331 और 333। इन अनुच्छेदों के द्वारा मतलब इनको नहीं छेड़ा गया। ये एंग्लो इंडियन को देते थे, ये तो दो सीट रिजर्व करता था एंग्लो इंडियन के लिए लोकसभा में, ये हाँ 333 विधानसभा में एक सीट रिजर्व करता था एंग्लो इंडियन के लिए, इनको नहीं छेड़ा गया। फिर अनुच्छेद 105, अनुच्छेद 105 के द्वारा जो ओबीसी कौन सी कास्ट किस कैटेगरी में आएगी, यह निर्णय केंद्र सरकार ने वापस राज्यों को दे दिया 105वें संवैधानिक संशोधन के द्वारा। और 106वां पता ही आपको, ये महिला रिजर्वेशन लाया गया था, महिलाओं का आरक्षण एक तिहाई सीटों पर आरक्षित रहेंगी लोकसभा में, राज्य की विधानसभा में। कब से? अब जो नई जनगणना होगी उस नई जनगणना के जब आंकड़े प्रकाशित हो जाएंगे तब से। कितने साल के लिए? 15 साल के लिए। तो ये कुछ नई गवर्नमेंट के, ये कुछ पुरानी गवर्नमेंट के। मेरे हिसाब से काफी कुछ आपको पता लगा होगा, काफी कुछ सीखा होगा। अगर वीडियो में आपको लगा कि हाँ कुछ जानकारी अच्छी मिलती है, कुछ दो शब्द आपको ठीक बता देता हूं, तो लाइक भी कर दिया करो, सब्सक्राइब भी कर दिया करो। मैं कहता नहीं हूं, मेरे को किसी ने कहा नहीं सर कहा तो करो, तो कह देता हूं। थैंक यू, जय हिंद।